Hello children, welcome to Ritu ma'am's online class. Dear children, आज हम आपकी कक्षा चौथी की परिवेश अध्ययन की पाठ्यपुस्तक झरोखा के पाठ 19 एक कदम स्वच्छता की ओर को पढ़ेंगे और उसमें दिए हुए अभ्यास को भी करेंगे। तो बच्चों देखो, जैसा कि आपको नाम से ही समझ में आ रहा होगा कि क्या है नाम इसका, एक कदम स्वच्छता की ओर। तो इस पाठ में क्या होगा बताओ, क्या दिया होगा, किस बारे में चर्चा की गई होगी इस पाठ में? वेरी गुड, स्वच्छता के बारे में, साफ सफाई के बारे में, कि हमें अपने घर, अपने घर के आसपास, विद्यालय, विद्यालय के आसपास, आस पड़ोस में भी सब जगह सफाई रखनी चाहिए, है ना। कचरे को खुले में नहीं फेंकना चाहिए, डस्टबिन में डालना चाहिए। कुछ इस तरह की बातें होंगी शायद इस पाठ में, है ना। और भी बहुत सी बातें हैं बच्चों इस पाठ में, कचरे के निपटान के बारे में भी काफ़ी कुछ इस पाठ में है। तो चलो बच्चों शुरू करते हैं इस पाठ को। देखो यहाँ पर आपको क्या नजर आ रहा है, देखो इस चित्र में देखो क्या कर रहे हैं ये बच्चे, और ये दृश्य कहाँ का है? हम्म, आप समझ गए होंगे, ये तो एक क्लासरूम का, कक्षा कक्ष का दृश्य है। देखो जहाँ पर ब्लैक बोर्ड है, बेंचेस है, टेबल चेयर है, है ना। और बच्चे इस कमरे को, कक्षा कक्ष को सजा रहे हैं, देखो, है ना। चलो पढ़ते हैं भाई, कौन है ये बच्चे और क्या कर रहे हैं। चौथी कक्षा की अध्यापिका ने कहा, बच्चों आज हम सब मिलकर अपनी कक्षा के कमरे को सजाएंगे। अच्छा, तो ये तो चौथी कक्षा के बच्चे हैं और अपने कक्षा कक्ष को सजा रहे हैं। बच्चों ने अध्यापिका से रंगीन कागज, स्केच पेन, पेन पेंसिल व रंग लिए और काम में जुट गए। सब बहुत उत्साहित थे। सभी ने मिलकर कक्षा को सजाया। सजी हुई कक्षा को देखकर अध्यापिका ने कहा, वाह, दीवारें तो सज गई हैं, लेकिन फर्श पर कचरा बहुत फैल गया है। अब सब मिलकर कागज के टुकड़ों व पेंसिल के छिलकों को एक डिब्बे में और पॉलीथीन, खाली हुए पेन व रंग की खाली शीशियों को दूसरे डिब्बे में डालो। भाई देखो कचरा फैल गया था ना, कटिंग की होगी उन्होंने और काफ़ी सारा सामान भी फैल गया होगा। उसी को व्यवस्थित करने को कहा कक्षाध्यापिका ने और कचरे को उठाने को कहा। अब देखो रजनी क्या कहती है, मैडम ये सारा कचरा एक ही डिब्बे में क्यों न डाल दें? अध्यापिका क्या कहती है, देखो, अब ये आपने ध्यान किया कि अध्यापिका ने क्या कहा है? देखो, क्या कहा है कि कागज़ के टुकड़ों और पेंसिल के छिलकों को, इनको तो एक डिब्बे में डालना है और पॉलीथीन, खाली हुए पेन, रंग की खाली शीशियों को दूसरे डिब्बे में डालना है। देखो, ये सब प्लास्टिक के है ना, है ना? तो इनको दूसरे डिब्बे में डालने को कहा। क्यों कहा भाई? देखो, बताती है अध्यापिका, नहीं, यह कचरा दो तरह का है, कागज, पेंसिल के छिलके आदि एक तरह का और पॉलीथीन, खाली पेन और शीशियां दूसरी तरह का। इसका सही तरीके से निपटान करने के लिए पहले इसे अलग करना ज़रूरी है। एक जैसा है ना ये कचरा और ये एक जैसा ये प्लास्टिक का है, ठीक है बेटा। अब देखो, आगे दिया भी है कि देखो, सोचो और लिखो। अपने आसपास देखो और लिखो कि तुम किन चीज़ों को कचरा कहोगे, जैसे फटे कागज़, फलों के छिलके, और बताओ कचरा क्या होता है, मूंगफली के छिलके और पेंसिल के छिलके, सब्जी के छिलके, और जो भी आप समझते हो कि यह कचरा है तो आपको यहाँ लिख लेना है। जगह ना हो, लिखना हो ज़्यादा तो यहाँ पर आप अपनी तरफ से लाइंस लगा लेना और यहाँ आप लिख लेना, ठीक है। अब नेक्स्ट पेज पर चलते हैं। देखो बच्चों, पेज नंबर एक सौ सत्तावन पर चर्चा करो, कचरा खुले में फेंकने से क्या नुकसान हो सकते हैं, बताओ बच्चों। सोचो आपके घर के बाहर बहुत सारा कचरा गिरा हुआ है, कचरा पड़ा हुआ है और वो कई दिनों से इकट्ठा है, तो क्या हालत होगी बताओ? हम्म, बदबू आएगी, है ना, गंदगी फैल जाएगी और बीमारियां फैलने का डर रहेगा, मच्छर मक्खी पैदा होंगे और बीमारियां फैलाएंगे, है ना। तो देखो उसे हम कैसे लिखेंगे। देखो बच्चों, लिखेंगे कचरा खुले में फेंकने से चारों ओर बदबू और गंदगी फैल जाती है, जिससे बीमारियां फैलने का डर रहता है, है ना। यही हम लिखेंगे उत्तर में। बाकी आप जो भी सोचते हैं, समझते हैं, वो आप लिख सकते हैं और भी साथ में। देखो नेक्स्ट है, घर से निकलने वाले कचरे और स्कूल से निकलने वाले कचरे में क्या अंतर होता है, बताओ बच्चों। अब यह बताओ, देखो पहले कि घर से निकलने वाले कचरे में क्या-क्या होता है, बताओ। देखो सब्जी है ना, सब्जी के छिलके होते हैं, फल के छिलके होते हैं, और क्या होता है, रैपर्स होते हैं, पॉलीथीन होती है। और स्कूल वाले में क्या होता है, स्कूल के कचरे में कागज़ होते हैं, है ना, और पेंसिल के स्क्रैप्स होते हैं, पेंसिल के छिलके, और क्या होता है, पॉलीथीन भी हो सकती है। ज़्यादातर कागज़ और पेंसिल के छिलके होते हैं, है ना बच्चों। अंतर है ना दोनों में।
तो दोनों अलग तरह का कचरा है। तो इसे हम लिख देंगे, देखो कॉपी में, घर से निकलने वाले कूड़े कचरे में जल्दी सड़ने वाले पदार्थ जैसे सब्जियों के छिलके, फल, खाद्य पदार्थों के रैपर इत्यादि होते हैं। देखो, जल्दी सड़ने वाले कौन से होते हैं? जल्दी सड़ने वाले पदार्थ सब्जियों के छिलके और फल, है ना। और बाकी क्या होते हैं? बाकी होते हैं खाद्य पदार्थों के रैपर इत्यादि। यहाँ पर व और लिख लेना, व या फिर और, कि जल्दी जल्दी सड़ने वाले पदार्थ व खाद्य पदार्थों के रैपर इत्यादि होते हैं, जबकि स्कूल में खाली कागज़, पॉलीथीन इत्यादि का कचरा अधिक होता है, है ना। अब नेक्स्ट प्रश्न भी इसी में से पढ़ लेते हैं कि गांवों और शहरों से निकलने वाले कचरे में क्या अंतर होता है। बताओ क्या अंतर होता है? गांव में भी क्या होता है, जल्दी गलने सड़ने वाले पदार्थ अधिक होते हैं, और शहर में क्या होता है, शहर में कांच, प्लास्टिक, रबड़, नुकीली चीज़ें, पॉलीथीन ये ज़्यादा होते हैं, है ना बच्चों। तो यही लिख देंगे कि गांवों से निकलने वाले कचरे में जल्दी गलने सड़ने वाले पदार्थ अधिक होते हैं, जबकि शहरी कचरे में कांच, प्लास्टिक, रबड़, पेंसिल, नुकीली चीज़ें तथा पॉलीथीन अधिक होते हैं। ठीक है, तो बच्चों कचरा भी अलग-अलग तरह का होता है, है ना, और उसका जो निपटारा किया जाता है उसे भी हम अलग-अलग तरीके से निपटाते हैं, अलग-अलग तरीके से उसका निस्तारण किया जाता है। तो बच्चों कचरे के सही निपटान को कचरे का निस्तारण कहा जाता है। देखो लिखा भी है कि कचरे के सही निपटान को कचरे का निस्तारण कहते हैं। निस्तारण से पहले कचरे को छांटकर दो तरह के कचरे में अलग करना जरूरी है। कैसा? देखो एक तो गलने वाला और एक न गलने वाला। तो गलने वाला कचरा देखो कौन सा होता है, आपको समझ भी आ गया होगा कौन कौन सा होता है। देखो यह कचरा गलकर मिट्टी में मिल जाता है और मिट्टी को उपजाऊ बनाता है, जैसे कागज, फलों व सब्जियों के छिलके, अंडों के खोल, चाय की पत्ती, जंतुओं का मलमूत्र जिसे अपशिष्ट भी कहते हैं, सूखी पत्तियां आदि। बच्चों आपने देखा होगा जैसे पेड़ कहीं उगा होता है, पेड़ पौधे होते हैं, उनके पत्ते नीचे गिरकर मिट्टी में मिल जाते हैं, है ना, और वो गल जाते हैं कुछ दिन बाद, उसी में मिल जाते हैं मिट्टी में। तो वो क्या करते हैं, मिट्टी को उपजाऊ बनाते हैं, फायदेमंद होते हैं। वो गलने वाला कचरा होता है। और न गलने वाला कचरा, कभी आपने देखा है प्लास्टिक कहीं गिरा हो और वो गलने लग गया, लोहा गलने लग गया हो, पॉलीथीन, कांच, देखा है कभी गलता हुआ? नहीं गलता है ना, सालों साल कुछ भी कर लो कभी नहीं गलता वो, है ना। उसी को कहते हैं प्लास्टिक, लोहा, पॉलीथीन, कांच, ये सब है ना, इसी को कहते हैं न गलने वाला कचरा।
अब देखो, यहाँ आपको क्या करना है, यहाँ निम्नलिखित कचरे को छांटो और तालिका में सही जगह पर लिखो। देखो यहाँ पर कुछ कचरा है, आपको यहाँ इस तालिका में लिखना है। यहाँ लिखना है गलने वाला कचरा और यहाँ आपको लिखना है न गलने वाला कचरा। इन्हें आपको छांट कर लिखना है, ठीक है। केले के छिलके, चिप्स के रैपर, सूखे पत्ते, लोहे के टुकड़े, फटा हुआ सूती रुमाल, पॉलीथीन की थैलियाँ, गत्ते का पुराना डिब्बा, कांच के टुकड़े, इंजेक्शन की प्रयोग की हुई सुइयाँ, गोबर। तो आपको इनको कैटेगराइज करना है, ठीक है, तालिका में लिखना है। बच्चों आपको वीडियो पॉज करके लिखना है, वीडियो पॉज करके आपको इन्हें देखना है कि कहाँ लिखे जाएंगे और सही जगह पर आपको लिखना है। लिखने के बाद आपको वीडियो प्ले करनी है और फिर चेक करना है कि आपने सही लिखा है या गलत लिखा है। तो देखो बच्चों, I hope आपने वीडियो पॉज करके लिखे होंगे खुद से पहले। अब देखो मैंने यहाँ लिख दिए हैं केले के छिलके, सूखे पत्ते, फटा हुआ सूती रूमाल, गत्ते का पुराना डिब्बा और गोबर। ये सभी क्या है, गलने वाली चीज़ें हैं, गलने वाला कचरा है। और देखो चिप्स के रैपर, लोहे के टुकड़े, पॉलीथीन की थैलियाँ, कांच के टुकड़े, इंजेक्शन की प्रयोग की हुई सुइयाँ, ये सभी क्या है, ये सभी नए गलने वाला कचरा है, ठीक है। तो इसीलिए इन कचरों को अलग-अलग वर्गीकृत किया जाता है, इनके लिए अलग निस्तारण किया जाता है कचरे का, इसका अलग, ठीक है, अलग तरीके से इनका निपटान किया जाता है। बल्कि इनका निपटान तो आसान है, इनका निपटान वो देखना पड़ेगा, आसान है, मुश्किल है या कैसे हो सकता है, क्या इनका निपटान संभव है या नहीं है, क्योंकि ये तो गलती ही नहीं है, है ना। तो फिर इनका निपटान कैसे किया जाए? तो बच्चों यह हम जानेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए बच्चों इतना ही। इस चैप्टर की सभी वीडियोस जो आगे बनने वाली हैं वो वीडियोस भी और अपने बाकी सब्जेक्ट्स की सभी वीडियोस देखने के लिए और ऑनलाइन स्टडी करने के लिए आप मेरे channel Educational Vibes with Ritu Malik an educator पर जाकर देख सकते हैं वीडियोस और ऑनलाइन स्टडी कर सकते हैं। और हाँ बच्चों, अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और उसी के साइड में जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे और आप ऑनलाइन स्टडी करते रहें। तो बच्चों मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बच्चों।